NCERT new book से class 9 chapter 8 quadrilaterals. Question number 4 तक हम कंप्लीट कर चुके हैं, अब करते हैं आगे। Question number 5 देखते हैं। In a parallelogram ABCD, E and F are the mid points of sides AB and CD respectively. देखिए यहाँ पर एक पैरेललोग्राम गिवन है ABCD, ये एक पैरेललोग्राम है। यहाँ पर AB का मिड पॉइंट गिवन है E, ऐसे ही DC का मिड पॉइंट दे रखा है F यहाँ क्वेश्चन में, ठीक है। उसके बाद show that the line segment AF and EC trisect the diagonal BD। देखो AF और EC ये दोनों लाइन इस डायगोनल BD को ट्राइसेक्ट कर रहे हैं, यानी कि DP equal to B Q, PQ equal to KB, ये तीनों पार्ट जो हैं ये इक्वल प्रूव करने हैं हमें, ठीक है। तो टू प्रूव में हमने यहाँ पर लिख दिया। अब देखो जैसा कि गिवन है कि ABCD एक पैरेललोग्राम है, जब ABCD पूरा एक पैरेललोग्राम है तो AB इक्वल होगा DC के और साथ में AB पैरेलल भी होगा DC के, ठीक है। तो हम यहाँ पर लिख लेते हैं, देखो AB इक्वल टू होगा DC के, AB equal to DC, इसको आप गिवन ही लिखेंगे क्योंकि ABCD एक पैरेललोग्राम है। तो AB equal to DC तो इनका हाफ भी तो इक्वल होगा, मैं ये भी लिख सकता हूँ ना, half of AB equal to half of DC। देखिए क्यों लिखा है अभी आपको पता पड़ेगा। AB का हाफ, AB ये पूरी साइड इसका हाफ क्या होगा, क्योंकि E AB का मिड पॉइंट है तो हम यहाँ से AB का हाफ लिख देंगे ना AE, ठीक है। EB भी लिख सकते थे आप, लेकिन हमें जरूरत है AE की, इसलिए मैं AE लिखूंगा। AB का हाफ क्या होगा, AE equal to DC का हाफ, तो DC का हाफ हो जाएगा CF, या फिर आप DF भी लिख सकते हो। तो हम यहाँ लिखेंगे CF क्योंकि CF की ही हमें जरूरत है। तो DC का हाफ क्या हो जाएगा, CF, ठीक है। अब जरा देखो यहां पर इस Quadrilateral में AECF में AE equal to CF अभी हमने यहाँ प्रूव किया, ठीक है, ये अभी हमने यहाँ प्रूव किया, और AE CF के पैरेलल भी है क्योंकि पूरी AB साइड पूरी DC के पैरेलल है, तो AE भी CF के पैरेलल हो गई, तो ये क्या बन जाएगा, एक पैरेललोग्राम, क्योंकि किसी भी Quadrilateral में अपोजिट साइड्स अगर इक्वल हैं और साथ में पैरेलल भी हैं तो बन जाएगा पैरेललोग्राम। तो चलो सबसे पहले तो हम पैरेलल भी लिख लेते हैं, ठीक है। Also AE, AE parallel to CF, ये बात आपको समझ में आ गई, लिखने की जरूरत नहीं है क्योंकि पूरी की पूरी ए बी पैरेलल है DC के, तो AE पैरेलल हो गया CF के, ठीक है। तो यहां से लिख देते हैं it implies that AECF क्या बन गया, एक पैरेललोग्राम, ठीक है। एक हम यहाँ लिख देते हैं इसको एक पैरेललोग्राम।
ठीक है, अब क्योंकि इसी रिजल्ट को मैं बार बार यूज करूंगा तो यहाँ पे लिख देता हूँ इक्वेशन फर्स्ट। ठीक है, तो ए ई सी एफ हमारा एक पैरेललोग्राम बन गया। अब चलते हैं जरा इस ट्रायंगल में, ट्रायंगल ए बी पी में। ठीक है, तो मैं लिख देता हूं in triangle A B P, A B P triangle में देखो ई जो है ए बी का मिड पॉइंट है और ये ई सी लाइन हमारी पैरेलल थी ना इसके, तो ई क्यू भी पैरेलल हो गया किसके, ए पी के। ई क्यू पैरेलल हो गया ए पी के। ठीक है, तो यहाँ लिख देते हैं, सबसे पहले तो हम लिखेंगे A E equal to E B, ये क्वेश्चन में गिवन है। गिवन क्या है, मिड पॉइंट गिवन है। एंड दूसरी चीज क्या लिखेंगे, ई क्यू पैरेलल है ए पी के। देखो ई क्यू पैरेलल है ए पी के, क्योंकि ये पूरा पैरेललोग्राम था, और यहां मैं रीजन लिखूंगा फ्रॉम फर्स्ट, और ज्यादा लिखने की जरूरत नहीं है। जब ये पूरा पैरेलल, जब ये लाइन इसके पैरेलल है, क्योंकि ये पूरा पैरेललोग्राम था, तो इतना पार्ट भी पैरेलल होंगी, E Q parallel to A P. ठीक है, तो यहां पर लिख देंगे therefore by converse of mid point theorem. ठीक है, क्या लगा देंगे हम यहाँ पे, converse of mid point theorem. ठीक है, तो by converse of mid point theorem से क्या हो जाएगा, B Q equal to P Q. लिख देते हैं B Q equal to P Q. ठीक है, ये आ गया B Q equal to P Q. इस रिजल्ट को नाम देते हैं हम सेकंड। एक बात आप समझिए, किसी भी एक ट्रायंगल में अगर ये लाइन दोनों पैरेलल हैं और एक साइड का मिड पॉइंट है, तो ये लाइन जो पैरेलल लाइन यहाँ पर इस वाली लाइन पे जहां मिलेंगी, यानी ये जो पॉइंट आएगा ना क्यू, ये इस लाइन का यानी इस साइड का मिड पॉइंट होगा, यानी कि B Q equal to Q P. ये हमारी converse of mid point theorem कहती है। ठीक है, एक रिजल्ट हमारा आ गया यहाँ से, इसको नाम हमने दे दिया सेकंड। ऐसे ही जरा इस ट्रायंगल में देखो डी क्यू सी, इस ट्रायंगल में आप देखिए, चलो मैं यहाँ लिख देता हूँ, यहाँ पे ही सॉल्व कर देता हूँ नीचे नहीं। In triangle D Q C, D Q C triangle में देखो तो F is the mid point of D C given है, और देखो क्योंकि ये पूरी की पूरी लाइन पैरेलल थी, पैरेलल क्यों थी बार बार मैं बता रहा हूँ आपको, ये हमने पैरेललोग्राम प्रूव कर दिया पार्ट फर्स्ट में, यानी इक्वेशन फर्स्ट में। तो यहां से देखो पी एफ पैरेलल होगा क्यू सी के, तो इस ट्रायंगल में डी क्यू सी में हम यहाँ लिख देते हैं, लिख देते हैं D F equal to F C. D F equal to F C क्यों है, क्योंकि ये गिवन है। दूसरा यहां से P F parallel to Q C के, P F parallel to Q C, और रीजन हम यहाँ लिख देंगे फ्रॉम फर्स्ट। ठीक है, लिख देते हैं फ्रॉम फर्स्ट, फ्रॉम फर्स्ट। अब यहां पर D F equal to F C और P F parallel to Q C, तो यहां इस ट्रायंगल में हम लगा देते हैं converse of mid point theorem. तो therefore by converse of mid point theorem लिख देते हैं, by converse of Mid point theorem. अब देखो Converse of mid point theorem से क्या हो जाएगा, Converse of mid point theorem से DP equal to PQ मिल जाएगा, ठीक है। क्या मिल जाएगा हमें, DP equal to PQ। यही तो हमारा होता है भाई। Converse of mid point theorem में क्या होता है, एक ट्रायंगल में एक साइड का मिड पॉइंट दे रखा होता है और यहाँ से ये पैरेलल होती है, तो ये जहां पर ये लाइन पैरेलल होती है ना उस साइड को ये जो पॉइंट होता है वो दो इक्वल पार्ट में डिवाइड करता है। तो DP equal to PQ मिल गया। इस इक्वेशन को नाम हम देते हैं सेकंड तो दे दिया था, थर्ड। अब जरा देखिए सेकंड इक्वेशन में हमें मिला था BQ equal to PQ, third equation में हमें मिल गया DP equal to PQ। भाई देखो ये भी PQ के इक्वल है, ये भी PQ के इक्वल है, इसका मतलब ये इक्वल हो गए। DP equal to PQ अभी हमें मिला और यहां पर मिला था PQ equal to QB, तो ये दोनों आपस में इक्वल हो गए। तो हम यहाँ लिख देंगे from second and third. Second और थर्ड से हमें क्या मिल गया, ये तीनों पार्ट इक्वल, यानी कि DP equal to PQ, DP equal to PQ और PQ किसके इक्वल है, BQ के। तो DP था, sorry, DP equal to DP equal to PQ equal to BQ, ठीक है। यही हमें प्रूव करना था, ठीक है। उम्मीद करता हूं क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। अगर आपका कोई डाउट है तो प्लीज आप कमेंट सेक्शन में जरूर पूछना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में क्वेश्चन नंबर सिक्स के साथ। Okay, thank you.